दोस्तों, इस वक्त मैं अपने फूड फॉरेस्ट गार्डन में हूँ। तो कल हमने यहाँ फालसा की कटिंग की थी। तो आप देखेंगे कि ये हमने जो फालसा का पेड़ है तो उसकी कटिंग की थी। तो ये कुछ फालसा के पत्ते नीचे गिरे पड़े हैं। तो फालसा डेसिड्यूस प्लांट रहता है और उसकी ठंड में कटिंग होती है। तो जो फालसा के पत्ते थे वो हमने, आप देखेंगे कि ये फालसा के पत्ते मैंने कल शाम को यहाँ भिगो के रखे थे। तो ये आप देखेंगे कि बाल्टी में मैंने फालसा के पत्ते भिगोए हुए हैं और यहाँ मैंने ये टोकरी में भी डाल दिए हैं। तो हम लोग जो फालसा के पत्ते हैं या फिर आप देखेंगे कि मेरे फूड गार्डन में यहाँ जो केले का पेड़ है तो इसके जो केले के सूखे पत्ते बच बच जाते हैं। तो इसमें हम लोग Oyster Mushrooms ग्रो कर रहे हैं। तो आपको पता है कि डिपार्टमेंट ऑफ Horticulture और हम Oyster Mushrooms को प्रमोट कर रहे हैं, क्योंकि Oyster Mushrooms जो रहती हैं, जितना भी सूखे पत्ते हैं, फिर पराली है या किसी भी प्रकार का जो सूखा कचरा है, चाहे वो मक्की का हो, चाहे वो कपास का हो, चाहे वो कनक का हो, चाहे वो चावल का हो, तो सब में आप Oyster Mushrooms ग्रो कर सकते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे कि परसों मैंने ये कुछ जो हमारे केले के पेड़ के पत्ते हैं सूखे, तो उसमें मैंने ये Oyster Mushrooms के बीज, आप देखेंगे थोड़ा सा बीज मैंने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। तो ये मैं अभी अलग-अलग जो सबस्ट्रेट्स हैं, चाहे वो कपास की सिकरी है, चाहे वो कनक की पराली है, चाहे वो चावल की पराली है, या फिर आप देखेंगे कि हम लोग हाँ, पत्तों में भी Oyster Mushrooms ग्रो करेंगे और फिर आपके साथ वीडियो भी शेयर करेंगे। तो हमारा ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट वेस्ट टू wealth का है और हम लोग पूरे Punjab में किसानों को और फिर काफ़ी लोग हमारे साथ अभी जुड़ चुके हैं। तो हम लोग सबको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो Oyster Mushrooms हैं वो लगभग तीन मुद्दे हैं जो हमारे सबसे मेन मुद्दे हैं, चाहे वो Punjab है, चाहे वो इंडिया का कोई भी कोना है। एक तो जो एम्प्लॉयमेंट है, तो अभी रोज़गार की बड़ी कमी है, तो Oyster Mushrooms में ज़्यादा से ज़्यादा लोग मिलके सेल्फ हेल्प ग्रुप, लेडीज़ का ग्रुप, कॉलेज के स्टूडेंट्स या जो भी Agriculture ग्रेजुएट्स हैं, तो वो अपने छोटे-छोटे स्टार्टअप्स खड़े कर सकते हैं। तो एक तो एम्प्लॉयमेंट की ये समस्या दूर करता है, तो इससे हम लोग मास एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। और दूसरा इससे जो न्यूट्रिशन, क्योंकि जो Oyster Mushrooms हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट हंड्रेड परसेंट आप ऑर्गेनिक ग्रो कर सकते हैं। तो इससे जितना भी प्रोटीन डेफिशिएंसी है बच्चों में, और फिर विटामिन डी की आजकल लेडीज़ में बहुत सारी कमी चल रही है, और फिर फाइबर्स, डाइजेशन हमारा बड़ा इम्प्रॉपर चलता है, तो डाइजेशन प्रॉपर ना होने से, क्योंकि हमारे फूड में अभी फाइबर्स नहीं रही हैं, तो ये कहीं ना कहीं जो मास न्यूट्रिशन है, जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है, तो उसको ये रिमूव कर सकता है। और तीसरा जो वेस्ट, क्योंकि चाहे वो Agriculture वेस्ट है या चाहे वो सिटीज़ में, चाहे वो गांव में, तो सब जगह हमने अपने शहर गांव कचरे से भर दिए। हमने खेत में जो कचरा बचता है उसको हम लोग जलाते हैं, तो इससे हम लोग कहीं ना कहीं जो वेस्ट है उसको भी हम लोग कम कर सकते हैं। तो ये वेस्ट टू wealth भी क्रिएट कर सकता है। और सबसे जो चौथी इम्पोर्टेंट बात है कि इसमें खूब सारा पैसा बिजनेस आप अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो वो आप बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को आप ग्रैब करके तो एक पूरी की पूरी इकॉनमी, फार्मर्स, फिर लोगों को, सबको हम लोग फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। तो हम लोग अलग अलग तरीके से अलग अलग सबस्ट्रेट्स को अलग अलग तरीके से हम लोग जो ऑयस्टर मशरूम्स हैं उसको हम लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं। तो आप यहाँ देखेंगे कि ये छोटा सा मैं वुडन लॉग में भी बल्कि ऑयस्टर मशरूम्स के सीड मैंने डाले हैं। तो वुडन लॉग्स में भी हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि हम लोग ऑयस्टर मशरूम्स ग्रो करें। तो ये कहीं ना कहीं हम लोग इन सब छोटी छोटी वीडियोस के राही या इस वीडियो के राही मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे पास Agriculture में खास करके वेस्ट टू wealth में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ के और किसानों को ये वीडियो शेयर करके तो हम लोग सब मिलके बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। धन्यवाद।